तो दोस्तों मैं फिर से आप लोगों को याद दिलाना चाहता हूं वेलकम बोनस के बारे में। वेलकम बोनस पाने के लिए आप लोगों को क्या करना है, सिंपली मेरे यूट्यूब चैनल पे जाइए Soumyo Roy, कोई भी वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए और यहाँ पे Olymp Trade platform ये जो लिंक दिया हुआ है, लिंक को सिंपली आपको क्लिक करना है। लिंक को क्लिक करते ही आप रिडायरेक्टेड हो जाओगे रजिस्ट्रेशन पेज पे। कैसे आपको वेलकम बोनस मिलेगा तो मैं दिखाता हूं रजिस्ट्रेशन आप लोगों को कैसा करना है। ये है, यहाँ पे आपका ईमेल एड्रेस डालना है, ये रहा ईमेल एड्रेस। यहाँ पे कोई भी पासवर्ड आप अपने हिसाब से चूज कीजिए और हमेशा ये ध्यान में रखना है दोस्तों आप लोगों की करेंसी हमेशा यूएसडी ही होना चाहिए, यूनाइटेड स्टेट्स डॉलर। उसके बाद यहाँ पे क्लिक कर दीजिए चेक मार्क को और ये रहा रजिस्टर। तो दोस्तों आपको ये दिख रहा है कि आप रजिस्टर करते ही आपके पास ये स्क्रीन आ रहा है डबल योर डिपॉजिट। तो यहां पे जाइए, आराम से आप डिपॉजिट कीजिए और आपको दिख रहा है कि थर्टी डॉलर है, हंड्रेड डॉलर है, टू हंड्रेड डॉलर है। मैं यही बताऊंगा कि टू हंड्रेड डॉलर सिलेक्ट कीजिए, क्योंकि टू हंड्रेड डॉलर आप सिलेक्ट करोगे वन हंड्रेड परसेंट का बोनस मतलब आपके अकाउंट में फोर हंड्रेड डॉलर्स डिपॉजिट होगा। अभी जाऊंगा, डिपॉजिट करूंगा और आप लोगों को दिखाऊंगा कि कैसे आप लोग भी सेम कर सकते हो and you guys will get 100% welcome bonus from Olymp Trade. Let's tap deposit. तो दोस्तों आप लोग क्या कर सकते हो, यहां से भी आप लोग डिपॉजिट करते कर सकते हो, या तो सिंपली आपके वीजा कार्ड या मास्टर कार्ड किसी से भी आप लोग यहां पे जाके करना है। तो ये देखिए मैंने 200 डॉलर का डिपॉजिट करने का निर्णय लिया है and here comes the welcome bonus. 57 minutes बचा हुआ है, विल बी क्रेडिटेड, मतलब आपके अकाउंट में जाएगा 400 डॉलर। यहां पे मैं डिपॉजिट दबाऊंगा, तो वेट करते हैं, मैं तब तक अपना कार्ड डिटेल्स फिल इन करता हूं। तो दोस्तों ये मैंने डिपॉजिट किया अपने Olymp Trade trading अकाउंट में 200 डॉलर अकाउंट रजिस्ट्रेशन करते ही और मुझे मिला 100% का बोनस। तो ये आप लोगों को दिख रहा है मेरा लाइव अकाउंट का बैलेंस है 400 dollar. You guys can also go ahead and make a deposit and get 100% welcome bonus. So do not miss out on this opportunity.
नमस्कार दोस्तों, मैं Soumyo Roy और मैं आप सब लोगों का स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए फिर एक नया ट्रेडिंग ट्यूटोरियल वीडियो लेके आया हूं। इस वीडियो में मैं बात करूंगा Bollinger Band और उसके साथ bulls power and bears power को कैसे यूज करेंगे, ये दोनों oscillator को यूज करके कैसे trading करेंगे ये मैं आप लोगों को बताऊंगा। आप लोगों को पता होगा कि बुल्स पावर और बियर्स पावर जो होता है उसको मिला के, ये दोनों oscillator indicator को मिला के हम लोग Vip Strategy के बारे में भी जानते हैं, जिस Vip Strategy को हम लोग Confrontation Strategy बोलते हैं। Bulls power and bears power दोनों साथ में मिलके ये स्ट्रेटजी में काम होता है। तो दोस्तों आज मैं ऐसा ही एक तगड़ा वीडियो, तगड़ा टॉपिक के साथ फिर से हाजिर हुआ हूँ। Bollinger Bands को यूज करेंगे, bulls power and bears power को यूज करेंगे, Confrontation VIP देखेंगे कि क्या नतीजा आता है। उसके बाद मैं आप लोगों को बता दूँ, ये जो वीडियो है ये मैं कंटिन्यू करूँगा। इसके बाद Bollinger Band के साथ बुल्स पावर यूज करेंगे, सिर्फ अप ट्रेंड देखेंगे, और उसके बाद हम लोग बियर्स पावर और Bollinger Bands को साथ में यूज करेंगे। तो तीन वीडियो ये जो है, ये तीन वीडियो आप लोग देखना बिल्कुल मत भूलना, क्योंकि हो सकता है कि ये वीडियो आप लोगों को trading में सहायता करे। ठीक है, आप लोगों को पता है कि Bollinger Bands में क्या होता है, बुल्स पावर बियर्स पावर के बारे में मैं वीडियो बनाया हूं, अगर आप लोग नहीं देखे हो तो देखो वो वीडियो Confrontation. ठीक है, तो अभी पहले हम लोग Trade करना स्टार्ट करते हैं। मैं आप लोगों को बताऊँगा कि किस हिसाब से हम लोग ये करेंगे। ठीक है, पहला Trade दो मिनट का ही Trade मैं ओपन करूँगा। ठीक है, जो कि मैं करता नहीं हूँ यूजुअली, मैं पाँच मिनट चार मिनट का Trade का बड़ा भक्त हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने दो मिनट का एक Trade ओपन किया है, फिफ्टी डॉलर इन्वेस्ट किया है using Bollinger Band, bulls power and bears power. और ये Trade हम लोग देखेंगे क्या होता है। उससे पहले मैं आप लोगों को ये भी बताना चाहता हूँ कि मैंने अगला Trade जो ओपन करना है वो डेढ़ सौ डॉलर का मैं इन्वेस्टमेंट का ठान लिया हूँ कि मैं 150 डॉलर तक का इन्वेस्ट करूँगा अगला Trade में, whether this trade goes on for a loss और a profit, whatever it is. तो पहले मैं आप लोगों को बता दूँ दोस्तों कि बुल्स पावर और बियर्स पावर कैसे काम करता है। बेसिकली, बेसिकली बुल्स पावर मतलब मार्केट में हावी हो रहे हैं बायर्स, मार्केट में प्राइस बढ़ रहा है, ट्रेंड अपवर्ड है, तब उस तरह का मार्केट को बोला जाता है बुलिश मार्केट। बुलिश मतलब बुल्स मार्केट में पावर में है, ट्रेंड अपवर्ड है और मार्केट में प्राइस बढ़ रहा है। ठीक है, और बियर्स जो होता है, बियर्स का यहाँ पे क्या रोल है trading में? बियर्स मतलब मार्केट में बिक रहा है, सेलर्स लोग मार्केट के पावर पे हैं और मार्केट बियरिश है, और इसका मतलब यह है कि ट्रेंड जो है डाउनवर्ड मूविंग है, ट्रेंड स्लाइड कर रहा है नीचे। ठीक है, ये है यहाँ पे मेन मोटिव। ठीक है, यहाँ पे आप लोग देख रहे हो कि चार्ट अपवर्ड मूविंग है। मैं यहाँ पे चार मिनट का Trade टाइम तय किया हूँ, डेढ़ सौ डॉलर का मैंने इन्वेस्टमेंट रेट तय किया है। ये कैंडलस्टिक को एक्सपायर होने देते हैं, फिर Trade ओपन करेंगे, फिर आप लोगों को मैं आगे समझाऊंगा कि कैसे आप लोगों को ये चार्ट्स रीड करने होंगे। ठीक है, वेट करते हैं थोड़ा देर, बीच में मैं बोलना नहीं पसंद करता। ये देखिए, ये Trade मुझे लॉस हुआ। अभी वेट करेंगे, देखेंगे कि यहाँ पे चार्ट कितना डायनामिक है। Trade ओपन करेंगे हम लोग अपवर्ड। क्यों अपवर्ड कर रहा हूं ये देख लीजिए, यहाँ पे एक बार फॉर्म हुआ है छोटा सा, आप लोगों को दिख रहा है यहाँ पे, और यहाँ पे जो है वो भी हम लोगों का नीचे जा रहा है। तो यहाँ पे मैंने एक Trade ओपन किया है चार मिनट का 150 डॉलर्स ऑफ इन्वेस्टमेंट, तो अपवर्ड Trade. तो अभी क्या करेंगे, अभी मैं आप लोगों को बताऊंगा कि क्यों मैंने अपवर्ड Trade यहाँ पे ओपन किया। ये आप लोग बुल्स पावर देख रहे हो, बुल्स पावर में ये जो होराइजन है जीरो लेवल है। आप लोग देख रहे हो कि यहाँ पे हिस्टोग्राम फॉर्म हो रहा है ऊपर भी नीचे भी, और बियर्स पावर में आप लोग देख रहे हो जीरो के ऊपर भी फॉर्म हो रहा है और नीचे भी फॉर्म हो रहा है। ठीक है ना, इसका मतलब क्या है, जब bulls power and bears power आपको हिस्टोग्राम जो फॉर्म हो रहा है वो ऊपर हो रहा है, बुल्स पावर के भी और बियर्स पावर के भी ऊपर हो रहा है, इसका मतलब यह है कि the market is trying to change. यहाँ पे किसी तरह का अपवर्ड Trend का संकेत है। और जब आपको ये दिखेगा कि बुल्स पावर और बियर्स पावर दोनों नीचे के तरफ है, जैसे कि यहाँ पे ग्रीन कैन ग्रीन बार्स भी नीचे फॉर्म हुए हैं और रेड बार्स और बड़े-बड़े फॉर्म हुए हैं, मतलब यहाँ पे पूरा सेल हो रहा है, मार्केट पूरा नीचे धस रहा है, सेलर्स यहाँ पे पावर में है और बायर्स यहाँ पे पावर में नहीं है। लेकिन अभी जो हो रहा है आप लोग देख रहे हो बार्स के ऊपर बार्स फॉर्म हो रहे हैं। ठीक है, यहाँ पे मतलब यह है कि बायर्स मार्केट में थोड़ा सा भी हो तो मार्केट को कंट्रोल करने का प्रयास कर रहा है और इसीलिए ऊपर बार्स फॉर्म हो रहे हैं, जो कि यहाँ पे थोड़ा कॉन्ट्राडिक्टरी सिचुएशन है क्योंकि बियर्स पावर में अभी भी बार्स ऊपर फॉर्म नहीं हो रहा है। जहां पे बियर्स पावर पे बार ऊपर फॉर्म होने लगेगा, we will get a stiff upward movement, एकदम झट से ऊपर जाएगा। ठीक है, तो ये रहा bears power and bulls power का आप लोगों के लिए फिर से विस्तारित रूप से विश्लेषण। अभी देखते हैं कि यहाँ पे क्या बेसिकली होता है। ठीक है, देखेंगे कि चार्ट में यहाँ पे क्या गतिविधि हम लोग को देखने को मिलेगा। आप लोग देखिए, तब तक एक मिनट पचास सेकंड का टाइम बचा हुआ है और मैं यहाँ पे थोड़ा अपना चाय ले लेता हूँ, देखते हैं कि यहाँ पे क्या रिजल्ट हम लोगों को मिलता है। मैं और एक Trade ओपन करूँगा यहाँ पे, पाँच मिनट का टाइम फ्रेम का Trade और एक मैं ओपन करूँगा। मुझे लग रहा है यहाँ पे मार्केट में बायर्स जो है, बायर्स यहाँ पे हावी होने की कोशिश कर रहा है, लेकिन थोड़ा वेट करेंगे, थोड़ा वेट करेंगे, थोड़ा वेट करके देखते हैं। यहाँ पे ये कैंडल स्टिक को खत्म होने देते हैं पहले। एक मिनट पाँच सेकंड का टाइम बचा हुआ है दोस्तों, और यहाँ पे मैंने पाँच मिनट का और एक Trade ओपन किया है, डेढ़ सौ डॉलर का upward trend. Let's hope for the best. यहाँ पे क्या होगा वो मैं हम लोग देखेंगे, ठीक है। USD Singapore dollar, United States dollar and Singapore dollar पे मैं Trade कर रहा हूं यूजिंग Bollinger Bands. यहां पे आप लोग देख रहे हो कि जो Bollinger Bands का जो स्टैंडर्ड डिविएशंस है वो धीरे-धीरे नैरो हो रहा है। नैरो हो रहा है का मतलब क्या है? मतलब यही है कि चार्ट जो है फ्लैट होते जा रहा है, मूवमेंट आपको ज्यादा नहीं दिखेगा इस चार्ट में, आप ज्यादा Trend आपको नजर नहीं आएगा, लेकिन आप Trade कर सकते हो यूजिंग ऑसिलेटर्स। यूजिंग ऑसिलेटर्स क्यों? क्योंकि oscillator फ्लैट चार्ट्स में आपको बताता है कि भैया क्या करना है, Trade ओपन करना है, नहीं करना है, ठीक है। पांच सेकंड का टाइम बचा हुआ है, तीन सेकंड का टाइम बचा हुआ है, एक सेकंड, और ये रहा यूएसडी सिंगापुर डॉलर पे हम लोगों का पहला Trade profit इस trading सेशन का, where I am explaining you guys about Bollinger Bands in collaboration with Confrontation VIP strategy और separately bulls and bears power. Let's wait and watch, देखेंगे यहाँ पे क्या होता है। तीन मिनट चालीस सेकंड का टाइम बचा हुआ है, मैं कोई हड़बड़ी नहीं करूंगा, मैं सिर्फ बैठे-बैठे चाय पीऊंगा और देखूंगा कि यहाँ पे क्या हो रहा है, क्या नतीजा हम लोगों को मिल रहा है। और एक चीज दोस्तों मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि अभी तक एक साल के ऊपर मेरा चैनल है यूट्यूब में, अभी तक मैं जो भी किया मैं खुद से सोच के अपना दिमाग को लगा के मैंने आप लोगों के लिए वीडियो बनाया। लेकिन आज के डेट में जब मुझे ये दिख रहा है कि आप लोग मेरा काम को अप्रिशिएट कर रहे हो, you guys are happy with what I am doing and you guys are making money, you guys are making progress, मैं जानना चाहता हूं कि आप लोगों का राय क्या है, आप लोग क्या ऐसा मुझे बोल सकते हो जिसमें जो वीडियोस है या मेरा जो trading सेशन है और बेहतर होगा, जिसमें आप लोगों को अल्टीमेट हेल्प मिले। तो दोस्तों हिचकिचाइए नहीं, कोई भी कमेंट छोटा बड़ा नहीं होता है, कोई भी कमेंट खराब या अच्छा नहीं होता है। जाइए हिट द कमेंट सेक्शन, मुझे बताइए क्या है, मैं आप लोगों के लिए वैसा ही करने का प्रयास करूंगा पूरी जोर से। तो मुझे बताइए ज़रूर कि क्या आप लोगों को पसंद है, क्या आप लोगों को चाहिए। और अगर आप मेरे टेलीग्राम सिग्नल trading ग्रुप में अभी तक ज्वाइन नहीं हुए हो, तो this is the right time guys, go ahead and join the Telegram signal trading group. We are making good money and I am sure कि आप भी बढ़िया पैसा कमा सकते हो, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए आपको। देखेंगे अभी यूएसडी सिंगापुर डॉलर में क्या हम लोग को रिजल्ट आता है। 1 मिनट 53 सेकेंड्स का टाइम बचा हुआ है, हम लोग बहुत क्लोज हैं लेकिन अभी भी profit पे हम लोग नहीं है। वेट करेंगे, देखेंगे। चार्ट डाउनवर्ड जा रहा है, चार्ट नीचे जा रहा है जो कि मुझे दिख रहा है। यहाँ पे 5 मिनट का टाइम मैं रखा था, वेट करेंगे। दूसरा चार्ट भी हम लोग देख सकते हैं और बढ़िया चार्ट कुछ है हम लोग को नजर में आएगा। यूरो न्यूजीलैंड डॉलर पे 90% का profit है और यहाँ पे आप लोग देख रहे हो कि बहुत ही बढ़िया हो सकता है चांस हम लोग के लिए कि हम लोग यहाँ पे कुछ पैसा कमा के निकल सके। मैं वेट करूंगा, ये कैंडल स्टिक को एक्सपायर होने दूंगा, तभी जाके मैं यहाँ पे Trade ओपन करूंगा। अपवर्ड Trend है सरासर। यहाँ पे मैंने Trade ओपन कर दिया है, 2 मिनट का साढ़े चार सौ डॉलर का investment. Let's wait and watch. यहाँ पे यूएसडी सिंगापुर डॉलर 39 सेकंड्स बचा हुआ है और यहाँ पे आप लोग देख रहे हो कि चार्ट ऊपर धीरे-धीरे हो रहा है, लेकिन ये थोड़ा लेट हुआ और मैंने ऑलरेडी Trade यहाँ पे ओपन कर चुका है दोस्तों। 2 मिनट का साढ़े चार सौ डॉलर का इन्वेस्टमेंट। वेट करेंगे, यहाँ पे सिर्फ वेट करेंगे, देखेंगे यहाँ पे क्या हो रहा है। यूएसडी सिंगापुर डॉलर पे तब तक चले आते हैं। मूवमेंट ऊपर है, कैंडल स्टिक एक्सपायर होने को है। 5 सेकेंड, 4 सेकेंड, 3 सेकेंड, 1 सेकेंड और ये रहा हम लोगों का दूसरा USD Singapore dollar trade profit. यहाँ पे 2 मिनट का एक Trade मैंने ओपन किया है आप लोगों के सामने, 2 मिनट का टाइम फ्रेम, लेकिन अमाउंट बहुत ज़्यादा मैंने यहाँ पे यूज़ किया है, बहुत ज़्यादा का Trade मैंने ओपन किया है। अभी भी टाइम है, वेट करेंगे। अगर सेल करना चाहता हूं मैं तो 49 डॉलर्स पे अभी सेल करना चाहता हूं, जो कि बहुत कम है compared to the money which I have already invested here. 44 seconds का टाइम बचा हुआ है। बहुत ही गलत मूव मुझसे, लेकिन देखते हैं यहाँ पे क्या हो रहा है। चार्ट ऊपर पहुंचा है लेकिन फ्लक्चुएशंस बहुत ज़्यादा है न्यूजीलैंड डॉलर और यूरो न्यूजीलैंड डॉलर में। मैं चला जाऊंगा अभी फिर से यूरो सिंगापुर डॉलर पे। चार मिनट का Trade हम लोग यूरो न्यूजीलैंड डॉलर सात सेकंड का टाइम बचा हुआ है। चार्ट में अभी कोई भी चांसेस नहीं। यहाँ पे मुझे लॉस, यहाँ पे मैं लॉसेस को रिकवर करने का प्रयास करूंगा। यूरो यूएसडी सिंगापुर डॉलर, थोड़ा चार्ट को करेक्ट होने देते हैं, फिर जाके कुछ करेंगे, वेट करेंगे थोड़ा देर। मैंने दो Trade ओपन किया है, साढ़े चार सौ डॉलर का चार चार मिनट का टाइम फ्रेम मैंने लिया है। Let's wait and watch, let's see what we get from these. Let me calculate real quick. Calculate करके देखेंगे कि कितना मुझे यहाँ पे Trade मैंने ओपन किया है और क्या मेरा रिजल्ट्स हैं। सोलह सौ डॉलर का मैंने Trade ओपन कर चुका है अभी तक, सिक्सटीन हंड्रेड डॉलर्स का, और यहाँ पे मुझे अभी तक मिला है 276 प्लस 276, हजार डॉलर मुझे अभी भी यहाँ से रिकवर करना है, क्योंकि ये Trade मुझे सरासर लॉस हुआ है। यूएसडी सिंगापुर डॉलर पे मैं Trade कर रहा हूँ। चार मिनट का टाइम है, दो मिनट बीस सेकंड बचे हुए हैं। चार्ट्स अपवर्ड मूवमेंट दिखा रहा है, लेकिन अभी तक कोई नतीजा हम लोगों के सामने नहीं है। We I am really hoping कि ये दोनों Trade तगड़ा निकले हम लोगों के लिए। यूएसडी सिंगापुर डॉलर लिफ्ट मारे ऊपर, देखेंगे क्या होता है, क्योंकि इंडिकेशंस जो आप लोगों को दिख रहा है दोस्तों, इंडिकेशंस देखो आप लोग, बुल्स पावर बियर्स पावर दोनों अबव द जीरो होराइजन पे ही रोल कर रहा है, धीरे धीरे ऑसिलेट कर रहा है, but we need some good move, we really need some good move upwards, तब जाके यहाँ पे हम लोग कुछ आशा कर सकते हैं। अभी जो है, अभी एकदम हम लोग जहां पे Trade ओपन हुआ था वहीं पे है, उसी लिए आप लोगों को दिख रहा है 450 invested, 450 as the return, no red no green, but we need some good lift upwards. Let's hold on and see what exactly we get from these two trades. 1 minute का टाइम बचा हुआ है। लिफ्ट जो मैं चाह रहा था वो हुआ है, लेकिन अभी भी बहुत टाइम है। चार्ट नीचे नहीं आना चाहिए, कैंडल स्टिक ऊपर जाना चाहिए। टेल फॉर्म हुआ है, टेल हम लोगों को नहीं चाहिए। We need proper big body candlestick. 42 seconds का टाइम बचा हुआ है, सेल चला गया है ऑलरेडी। हम लोग ना इस घाट के हैं ना उस घाट के, बीच में फंसे हुए हैं। पानी ज्यादा जोर लहर मारा, देन वी आर गॉन। तो वेट करेंगे, देखेंगे यहाँ पे क्या होता है। 26 सेकेंड्स का टाइम बचा हुआ है दोस्तों। We are trading using Bollinger Bands, Bull's power and Bear's power, together known as Confrontation VIP strategy. देखते हैं क्या होता है यहाँ पे, कितना बढ़िया है ये oscillator, कैसे ये हम लोगों को आज profit करवाता है। 6 सेकेंड और 5 सेकेंड का टाइम बचा हुआ है, 1 सेकेंड। और यहाँ पे जो मैंने सोचा था वही हुआ। We have made good profit. थोड़ा दिल का धड़कन तेज हो गया था, but at the end we are safe, we have made it, we have recovered losses, we have made profit. Good decision at the end where I open two trades together, everything was good. So guys, again आप लोगों को ये बताना चाहता हूं कि go ahead and join my Telegram signal trading group and you guys will find really impressive earning source for you guys. तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much. जय हिंद।